Robert Kiyosaki द्वारा लिखित पुस्तक Cashflow quadrant. Audio book by millionaireminds. मनुष्य स्वतंत्र जन्मा है, परंतु हर तरफ वह जंजीरों से जकड़ा हुआ है। हर इंसान स्वयं को दूसरों का स्वामी समझता है, परंतु इसके बावजूद वह उनकी तुलना में दासता का ज़्यादा बड़ा शिकार है। Jean-Jacques Rousseau। मेरे अमीर डैडी कहा करते थे, वित्तीय स्वतंत्रता के बिना आपको कभी सच्ची स्वतंत्रता नहीं मिल सकती। इसके बाद वे कहते थे, हो सकता है स्वतंत्रता आसानी से मिल जाए, परंतु इसकी एक कीमत होती है। यह पुस्तक उन लोगों के लिए समर्पित है जो यह कीमत चुकाने के लिए इच्छुक हैं। Samarpan. हमारे मित्रों को रिच डैड पुअर डैड की अद्भुत सफलता से दुनिया भर में हमारे हजारों मित्र बन गए हैं। उनके स्नेहपूर्ण शब्दों और मित्रता ने हमें कैश फ्लो लिखने के लिए प्रेरित किया है, जो दरअसल रिच डैड पुअर डैड का ही अगला भाग है। हम अपने नए और पुराने मित्रों को धन्यवाद देना चाहते हैं जिन्होंने बहुत उत्साह के साथ हमारा समर्थन किया है। इतने प्रबल समर्थन की हम सपने में भी आशा नहीं कर सकते थे। Prastavna. आप किस क्वाड्रेंट में हैं? क्या यह क्वाड्रेंट आपके लिए सही है? क्या आप आर्थिक रूप से स्वतंत्र हैं? अगर आप वित्तीय दोराहे पर खड़े हैं तो Cashflow quadrant आपके लिए ही लिखी गई है। अगर आप अपने वित्तीय भविष्य को बदलना चाहते हैं और इसका नियंत्रण आज ही अपने हाथ में लेना चाहते हैं तो यह पुस्तक इस यात्रा का नक्शा बनाने में आपकी मदद करेगी। यह Cashflow quadrant है। क्वाड्रेंट के अक्षरों का अर्थ ई यानी कर्मचारी अथवा employee, एस यानी self-employed, बी यानी बिजनेस मालिक या business owner, आई यानी निवेशक या investor. हम में से हर व्यक्ति Cashflow quadrant के चार क्वाड्रेंटों में से कम से कम किसी एक क्वाड्रेंट में रहता है। हम कहाँ हैं यह इस बात से तय होता है कि हमारी आमदनी कहाँ से होती है। हम में से ज़्यादातर लोग तनख्वाह पर निर्भर हैं और इसलिए कर्मचारी हैं, जबकि बाकी खुद का व्यवसाय कर रहे हैं या self-employed हैं। कर्मचारी और self-employed लोग Cashflow quadrant के बाएं हिस्से में आते हैं। Cashflow quadrant के दाएं हिस्से में वे लोग आते हैं जिन्हें अपने स्वामित्व वाले बिजनेस या निवेशों से आमदनी होती है। Cashflow quadrant चार अलग-अलग तरह के लोगों के बारे में है जिनमें बिजनेस की दुनिया चलती है। यह पुस्तक बताती है कि हर क्वाड्रेंट के लोगों में कौन सी अनूठी चीज़ होती है। यह पुस्तक यह जानने में आपकी मदद करेगी कि आप आज क्वाड्रेंट में कहाँ हैं। आप भविष्य में जहाँ पहुँचना चाहते हैं वहाँ तक की यात्रा का नक्शा बनाने में भी यह आपकी मदद करेगी। आपका भविष्य आर्थिक स्वतंत्रता के आपके चुने हुए रास्ते पर निर्भर करेगा।
हालाँकि आर्थिक स्वतंत्रता इन चारों ही क्वाड्रेंटों में पाई जाती है, परंतु बी या आई की योग्यताएँ आपको आर्थिक लक्ष्यों तक ज़्यादा जल्दी पहुँचा देती हैं। जो सफल ई है, उस सफल आई भी बन सकता है। बड़े होकर तुम क्या बनना चाहते हो? यह पुस्तक कई मायनों में मेरे पुस्तक रिच डैड पुअर डैड का दूसरा भाग है। आप में से जिन लोगों ने रिच डैड पुअर डैड नहीं पढ़ी है, उनकी जानकारी के लिए बता दूँ कि यह उन अलग-अलग शिक्षाओं के बारे में है जो मुझे मेरे दो डैडियों ने धन और जीवन के चुनाव में विषय में दी थी। एक मेरे असली डैडी थे और दूसरे मेरे सबसे अच्छे दोस्त के डैडी थे। एक उच्च शिक्षक थे, जबकि दूसरे ने हाई स्कूल की पढ़ाई अधूरी छोड़ दी थी। एक गरीब थे और दूसरे अमीर। जब भी मुझसे यह सवाल पूछा जाता था, तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो, तो मेरे उच्च शिक्षित परंतु गरीब पिता हमेशा यह सलाह देते थे, स्कूल जाओ, अच्छे नंबर लाओ और फिर एक सुरक्षित नौकरी ढूंढ लो। वे जीवन में हमेशा इस रास्ते पर चलने की सलाह देते थे। गरीब डैडी की सलाह। गरीब डैडी हमेशा सलाह देते थे कि मैं या तो ऊँची तनख्वाह वाला ई कर्मचारी बनूं या फिर ऊँची आमदनी वाला एस यानी सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल, जैसे डॉक्टर, वकील या अकाउंटेंट। मेरे गरीब डैडी स्थायी तनख्वाह, दीगर सुविधाओं और नौकरी की सुरक्षा के बारे में बहुत चिंता करते थे, इसलिए वे ऊँची तनख्वाह वाले सरकारी अधिकारी और हवाई राज्य के शिक्षा प्रमुख थे। दूसरी ओर मेरे अमीर परंतु अशिक्षित डैडी बिल्कुल अलग सलाह देते थे, कॉलेज जाओ, स्नातक बनो, बिजनेस बनाओ और सफल निवेशक बनो। वे जीवन में हमेशा इस रास्ते पर चलने की सलाह देते थे। अमीर डैडी की सलाह। इस पुस्तक में यह बताया गया है कि आपने अपने अमीर डैडी की सलाह पर अमल करते समय मैं किस मानसिक, भावनात्मक और शैक्षणिक प्रक्रिया से गुजरा हूँ। यह पुस्तक किसके लिए है? यह पुस्तक उन लोगों के लिए लिखी गई है जो क्वाड्रेंट बदलने के लिए तैयार हैं। यह पुस्तक खास तौर पर उनके लिए है जो वर्तमान में ई या एस क्वाड्रेंट में हैं और बी या आई क्वाड्रेंट में जाने के बारे में विचार कर रहे हैं। यह उन लोगों के लिए है जो नौकरी की सुरक्षा के बजाय आर्थिक सुरक्षा हासिल करना चाहते हैं। यह यात्रा आसान नहीं है, परंतु इस यात्रा के अंत में पुरस्कार इतने बड़े हैं कि यह लाभदायक साबित होगी। यह आर्थिक स्वतंत्रता की यात्रा है।
जब मैं 12 साल का था तो मेरे अमीर डैडी ने मुझे एक कहानी सुनाई, जिसने मुझे प्रचुर दौलत और आर्थिक स्वतंत्रता हासिल करने का मार्गदर्शन दिया। इस कहानी के माध्यम से अमीर डैडी मुझे कैश फ्लो क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से, यानी ई और एस तथा क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से, यानी बी और आई क्वाड्रेंटों के बीच का अंतर समझाना चाहते थे। कहानी इस तरीके से थी। एक बार की बात है, एक छोटा सा गाँव था। यहाँ का जीवन बहुत सुखद था। सिर्फ एक समस्या थी, बारिश न होने पर इस गाँव में पानी नहीं रहता था। गाँव वाले इस समस्या से हमेशा के लिए मुक्ति पाना चाहते थे, इसलिए गाँव के बुजुर्गों ने गाँव में नियमित रूप से पानी उपलब्ध कराने की निविदाएँ मांगी। दो लोग इस काम को करने के लिए स्वेच्छा से आगे आए और गाँव के बुजुर्गों ने उन दोनों का ही इसका ठेका दे दिया। उन्हें लगा कि थोड़ी प्रतियोगिता होने पर कीमतें कम रहेंगी और पानी की आपूर्ति की वैकल्पिक व्यवस्था भी बनी रहेगी। इन दोनों सफल ठेकेदारों में से एक का नाम एड था। जैसे ही उसे ठेका मिला, वह तत्काल बाहर भागा। उसने स्टील के दो बड़ी बाल्टियाँ खरीदी और एक मील दूर स्थित झील की पगडंडी पर भागता हुआ गया। वह तत्काल पैसे कमाने लगा, क्योंकि सुबह से शाम तक वह झील से बाल्टियाँ भरता था और उन्हें गाँव में बने सीमेंट के बड़े टैंक में खाली करता था। हर सुबह वह गाँव वालों के उठने से पहले उठ जाता था ताकि गाँव वालों को सुबह-सुबह पर्याप्त पानी मिल सके। यह बहुत मेहनत वाला काम था। बहरहाल वह खुश था क्योंकि वह पैसे कमा रहा था। उसे गर्व था कि वह इस बिजनेस के दो सफल ठेकेदारों में से एक था। दूसरा ठेकेदार बिल कुछ समय के लिए गायब हो गया। वह महीनों तक नजर नहीं आया, जिससे एड बहुत खुश हुआ क्योंकि अब बिजनेस में उसका कोई प्रतियोगी नहीं था। सारा पैसा एड ही कमा रहा था। एड के साथ प्रतियोगिता करने के लिए दो बाल्टियाँ खरीदने के बजाय बिल ने बिजनेस की योजना बनाई, एक कॉरपोरेशन बनाया, चार निवेशकों को तैयार किया, एक प्रेसिडेंट को नौकरी पर रखा और छह महीने बाद वह निर्माण दल के साथ गाँव लौटा। एक साल में उसकी टीम ने स्टेनलेस स्टील की एक मोटी पाइपलाइन बिछाकर गाँव को झील से जोड़ दिया। भव्य शुभारंभ समारोह में बिल ने घोषणा की कि वह एड के पानी से ज़्यादा साफ पानी उपलब्ध कराएगा। बिल यह बात जानता था कि गाँव वाले एड के पानी में गंदगी की शिकायतें कर रहे थे। बिल ने यह भी घोषणा की कि वह गाँव वालों को हफ्तों में सातों दिन और 24 घंटे पानी की आपूर्ति करवा सकता है।
एड सिर्फ सोमवार से शुक्रवार तक ही पानी पहुंचाता था। वह छुट्टियों में काम नहीं करता था। बिल ने घोषणा की, वह पानी की ज़्यादा अच्छी क्वालिटी और अधिक विश्वसनीय स्रोत के बावजूद एड से 75 प्रतिशत कम लागन लेगा। गाँव वालों ने तालियाँ बजाई और बिल की पाइपलाइन से कनेक्शन लेने के लिए दौड़े पड़े। प्रतियोगिता में बने रहने के लिए एड ने भी तत्काल अपने पानी की कीमत 75 प्रतिशत कम कर दी। उसने दो नई बाल्टियाँ खरीद ली। अब वह हर चक्कर में चार बाल्टियाँ लाने लगा। बेहतर सेवा देने के लिए उसने अपने दोनों पुत्रों को भी अपने साथ काम पर लगा लिया, ताकि वे उसकी नाइट शिफ्ट और छुट्टियों में उसकी मदद कर सकें। जब उसके लड़के कॉलेज गए तो उसने उनसे कहा, जल्दी आना, क्योंकि किसी दिन यह बिजनेस तुम्हारा होगा। ना जाने क्यों कॉलेज पूरा करने के बाद उसके दोनों पुत्र वापस नहीं लौटे। आखिरकार एड को कर्मचारियों और यूनियन के समस्याओं को सामना करना पड़ा। यूनियन ज़्यादा मजदूरी और बेहतर सुविधाओं की मांग कर रही थी और चाहती थी कि इसके अनेक सदस्य एक बार में सिर्फ एक बाल्टी पानी ही ढोएं। दूसरी तरफ बिल ने सोचा कि इस गांव की तरह ही दूसरे गांव में भी पानी की ज़रूरत होगी। उसने बिजनेस की एक और योजना बनाई। इसके बाद वह तीव्र गति से अधिक पानी, कम लागत और साफ पानी के अपने डिलीवरी सिस्टम को बेचने के लिए दुनिया भर के गांव में गया। वह हर बाल्टी पानी के सिर्फ एक पैनी कमाता था, परंतु वह हर दिन अरबों बाल्टी पहुंचाता था, चाहे वह काम करे या ना करे। अरबों लोग अरबों बाल्टियां पानी की उपयोग करते थे और सारा धन उसके बैंक खाते में जमा होता रहता था। बिल ने एक ऐसी पाइपलाइन बना ली थी जिससे उसके पास पैसा आता था और गांव वालों के पास पानी। बिल हमेशा सुख से रहा। दूसरी तरफ एड जिंदगी भर कड़ी मेहनत करता रहा और आर्थिक समस्याओं से जूझता रहा। कहानी खत्म। बिल और एड की इस कहानी ने बरसों तक मुझे मार्गदर्शन दिया है। इसने निर्णय करने की प्रक्रिया में मेरे जीवन भर मदद की है। मैं अक्सर खुद से पूछता हूँ, मैं पाइपलाइन बना रहा हूँ या बाल्टियाँ भरकर पानी डाल रहा हूँ? मैं कड़ी मेहनत कर रहा हूँ या स्मार्ट तरीके से मेहनत कर रहा हूँ? इन सवालों ने जवाबों के मुझे आर्थिक रूप से स्वतंत्र बना दिया है। यह पुस्तक इसी बारे में है। यह इस बारे में है कि बी और आई क्वाड्रेंट में पहुंचने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है। यह उन लोगों के लिए है जो बाल्टियां ढोते ढोते थक गए हैं और ऐसी पाइपलाइनें बिछाना चाहते हैं जो पैसे को बहाकर उनकी जेब के अंदर लाएं, उनकी जेब से बाहर ना ले जाएं।
यह पुस्तक तीन खंडों में है। खंड एक, यह पुस्तक का पहला खंड चारों क्वाड्रेंटों में रहने वाले लोगों का मूलभूत अंतरों का वर्णन करता है। यह बताता है कि कुछ लोग कुछ क्वाड्रेंटों की ओर क्यों आकर्षित होते हैं और अक्सर वहीं फंसे रह जाते हैं। इसमें आपको यह जानने के लिए मदद मिलेगी कि आप क्वाड्रेंट में आज कहाँ हैं और पाँच साल बाद कहाँ होना चाहते हैं। खंड दो, यह पुस्तक का दूसरा खंड व्यक्तिगत परिवर्तन के बारे में है। आपको क्या करना है, इसके बजाय यह इस बात से संबंधित है कि आपको क्या बनना है। खंड तीन, यह पुस्तक के तीसरे खंड में वह सात कदम बताए गए हैं जो आपको क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में पहुंचाएँगे। सफल बी और आई बनने के लिए कौन सी योग्यताएँ आवश्यक हैं, इस बारे में आपको अपने अमीर डैडी का मैं रहस्य बताऊँगा। इससे आपको आर्थिक स्वतंत्रता की अपनी राह चुनने में मदद मिलेगी। Cashflow quadrant में वित्तीय बुद्धिमान के महत्व पर जोर दूँगा। अगर आप ई या एस वाले बाएँ हिस्से में बने रह के विकल्प चुनना चाहते हैं तो आपको स्मार्ट बनने की कोई खास ज़रूरत नहीं है। बहरहाल, आपको बी या आई के रूप में क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में काम करना चाहते हैं तो आपको बहुत स्मार्ट बनना होगा। बी या आई बनने के लिए आपको उस दिशा में नियंत्रित करना होगा जहाँ से आप आपका कैश फ्लो या आमदनी आ रही है। यह पुस्तक उन लोगों के लिए लिखी गई है जो अपने जीवन में परिवर्तन करने के लिए तैयार हैं। यह उन लोगों के लिए लिखी गई है जो नौकरी की सुरक्षा से आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं और वित्तीय स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए अपनी खुद की पाइपलाइन बनाना शुरू कर रहे हैं। हम सूचना युग की शुरुआत में हैं। यह एक आर्थिक पुरस्कार के और अधिक अवसर प्रदान करेगी। बी और आई की योग्यता वाले लोग उन अवसरों को पहचान सकेंगे और उनका दोहन कर सकेंगे। सूचना युग में सफल होने के लिए व्यक्ति को चारों क्वाड्रेंटों की जानकारी होनी चाहिए। दुर्भाग्य से हमारे स्कूल अब भी औद्योगिकी युग में है और विद्यार्थियों को क्वाड्रेंट सिर्फ बाएँ हिस्से के लिए तैयार करता है। अगर आप सूचना युग यानी इंफॉर्मेशन एज में प्रगति करने के लिए नए जवाबों की तलाश करना चाहते हैं तो यह पुस्तक आपके लिए लिखी गई है। यह सूचना युग में आपकी यात्रा में मदद करने के लिए लिखी गई है। इसमें सारे जवाब नहीं हैं, परंतु यह उन गहरे व्यक्तिगत और मार्गदर्शक सबकों के बारे में बताएगी जो मैंने Cashflow quadrant के ई और एस वाले हिस्से में बी और आई वाले हिस्से तक की अपनी यात्रा के दौरान सीखे हैं। अगर आप अपनी वित्तीय स्वतंत्रता की शुरुआत करें या पहले से ही इस राह पर चल पड़े हैं तो यह पुस्तक आपके लिए ही लिखी गई है।